गुरुर् ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरा गुरुर् साक्षात परब्रह्मा तस्मै श्री गुरुवे नमः। कैलाश राणा शिवचंद्र मौली फणींद्र माथा मुकुटी झलाली कारुण्य सिंधु भवदुख हारी तुझविन शंभो भजको न तारी। राधे राधे मेरे प्यारे भाइयों बहनों माताओं व बंधुओं, आज गुरुवार के दिन मैं आपके लिए लाई हूँ गुरु प्रदोष व्रत कथा और पूर्ण पूजा विधि। बंधुओं, गुरु प्रदोष व्रत करने से सौभाग्य की प्राप्ति होती है और सुख शांति की प्राप्त होती है और मनुष्य का सोया हुआ भाग्य जाग जाता है। बंधुओं, यदि आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियोस की जानकारी सबसे पहले हो सके। बंधुओं, कथा को पूरी सुने। सुनने के बाद कमेंट बॉक्स में जय शिव शंकर भोलेनाथ, जय बृहस्पति देव की जरूर लिखें। बंधुओं, प्रदोष व्रत हर महीने की दोनों पक्षों की त्रयोदशी तिथि को आता है। बंधुओं, अलग-अलग दिन पड़ने वाले प्रदोष की महिमा भी अलग-अलग होती है। जैसे कि सोमवार का प्रदोष व्रत मंगलवार को आने वाला हो तो मंगल प्रदोष व्रत, अन्य वार को आने वाला प्रदोष, सभी का महत्व और लाभ अलग-अलग हैं। जो प्रदोष व्रत रविवार के दिन पड़ता है उसे रवि प्रदोष कहते हैं। इस दिन नियम पूर्वक व्रत रखने से जीवन में सुख शांति और लंबी आयु प्राप्त होती है। रवि प्रदोष का संबंध सीधा सूर्य से होता है। रवि प्रदोष नाम, यश और सम्मान भी दिलाता है। अगर कुंडली में अपयश के योग हों तो रवि प्रदोष व्रत जरूर करें। रवि प्रदोष व्रत रखने से सूर्य संबंधी सभी परेशानियां दूर हो जाती हैं। बंधुओं, गुरुवार के दिन आने वाले प्रदोष को गुरु प्रदोष कहा जाता है। गुरु प्रदोष करने से बृहस्पति ग्रह शुभ प्रभाव तो देता ही है, साथ ही गुरु प्रदोष करने से पितरों का आशीर्वाद भी प्राप्त होता है। गुरु प्रदोष करने वाले मनुष्य के शत्रु एवं खतरों के विनाश के लिए गुरु प्रदोष शत्रु एवं खतरों के विनाश के लिए भी किया जाता है। गुरु प्रदोष व्रत हर क्षेत्र में सफलता के लिए भी रखा जाता है।
बंधुओं, जो मनुष्य भी गुरु प्रदोष व्रत करता है उसकी हर मनोकामना पूरी होती है। बंधुओं, जो मनुष्य भी व्रत करें वह सुबह सूर्योदय से पहले उठें और अपने नित्य कर्म करने के बाद भगवान शिव की विधिवत पूजा करें और पूरा दिन मन में भगवान शिव का स्मरण करते रहें। किसी की निंदा ना करें, किसी का मन ना दुखाएं। बंधुओं, शाम को प्रदोष काल में भगवान शिव के मंदिर में जाएं, वहां आसन लगाकर बैठें और भगवान शिव को सबसे पहले जल चढ़ाएं, फिर गंगा जल चढ़ाएं और फिर पंचामृत चढ़ाएं और इसके बाद भगवान को जनेऊ अर्पित करें और फिर भगवान को चंदन से तिलक लगाएं। बंधुओं, इसके बाद चावल और फिर भगवान को गुड़ की डली अर्पित करें। भगवान को बेल पत्र चढ़ाएं। बेल पत्र एक एक करके उन पर चंदन का तिलक लगाकर उल्टा करके चढ़ाएं और कहें, त्रिदलम त्रिगुणाकारम त्रिनेत्रम च त्रिधायुतम त्रिजनम पाप संहारम एक बिल्व शिव अर्पणम। बंधुओं, ऐसा बोलते हुए भगवान शिव को एक एक बेल पत्र चढ़ाएं और फिर भगवान को धतूरा, भांग, आक के फूल ये भी चढ़ाएं। फिर भगवान को ऋतु फल चढ़ाएं और फिर दक्षिणा भी चढ़ाएं। भगवान की कपूर से आरती करें। आरती करने के बाद भगवान को दोनों हाथों से आरती दें और कहें, कपूर गौरम करुणावतारम संसार सारम भुजगेंद्र हारम सदा बसंतम हृदयारविंदे भवम भवानी सहितम नमामि। बंधुओं, इसके बाद भगवान को खीर का भोग अर्पित करें और फिर भगवान के यहाँ मस्तक टेकें और फिर अपने द्वारा की गई पूजा पाठ भगवान के अर्पण कर दें और क्षमा याचना करें और फिर घर वापिस आ जाएं। घर वापिस आकर भोजन ग्रहण करें और खीर का प्रसाद लें। भोजन में नमक नहीं खाना। बंधुओं, अब मैं आपको गुरु प्रदोष की कहानी सुनाने जा रही हूँ। बोलो शिव शंकर भोलेनाथ की जय। प्रदोष व्रत करने वालों को सौ गायें दान करने के फल के बराबर पुण्य की प्राप्ति होती है और उनके सभी प्रकार के कष्ट समाप्त होते हैं और सभी प्रकार के पापों का नाश होता है। और गुरु प्रदोष करने वाले मनुष्यों के शत्रुओं का विनाश हो जाता है। बंधुओं, इस कथा के अनुसार एक बार इंद्र और वृतासुर की सेना में घनघोर युद्ध हुआ। देवताओं ने दैत्य सेना को पराजित कर नष्ट भ्रष्ट कर दिया। यह देख वृतासुर अत्यंत क्रोधित हो स्वयं युद्ध को उद्यत हुआ। आसुरी माया ने उसके विकराल रूप को धारण कर लिया। सभी देवता भयभीत हो गुरुदेव बृहस्पति की शरण में पहुंचे। बृहस्पति महाराज बोले, पहले मैं तुम्हें वृतासुर का वास्तविक परिचय दे दूं। वृतासुर बड़ा तपस्वी और कर्मनिष्ठ है। उसने गंधमादन पर्वत पर घोर तपस्या कर शिव जी को प्रसन्न किया। पूर्व समय में वह चित्ररथ नाम का राजा था। एक बार वह अपने विमान से कैलाश पर्वत गया। वहां शिवजी के वाम अंग में माता पार्वती को विराजमान देख वह उपहास पूर्वक बोला, हे प्रभो, मोह माया में फंसे होने के कारण हम स्त्रियों के वशीभूत रहते हैं, किंतु देवलोक में ऐसा दृष्टि गोचर नहीं हुआ कि स्त्री आलिंगनबद्ध हो सभा में बैठे। चित्ररथ के यह वचन सुन सर्वव्यापी शिवशंकर हंसकर बोले, हे राजन, मेरा व्यवहारिक दृष्टिकोण पृथक है। मैंने मृत्युदाता कालकूट महाविष का पान किया है, फिर भी तुम साधारण जन की भांति मेरा उपहास उड़ाते हो। माता पार्वती क्रोधित हो चित्ररथ से संबोधित हुई, अरे दुष्ट, तूने सर्वव्यापी महेश्वर के साथ ही मेरा भी उपहास उड़ाया है। अतएव मैं तुझे वह शिक्षा दूंगी कि फिर तू ऐसे संतों के उपहास का दुस्साह नहीं करेगा। अब तू दैत्य स्वरूप धारण कर विमान से नीचे गिर, मैं तुझे शाप देती हूँ। जगदम्बा भवानी के अभिशाप से चित्ररथ राक्षस योनि को प्राप्त हुआ और त्वष्टा नामक ऋषि के श्रेष्ठ तप से उत्पन्न हो वृतासुर बना। गुरुदेव बृहस्पति आगे बोले, वृतासुर बाल्यकाल से ही शिव भगत रहा है। अतः हे इंद्र, तुम बृहस्पति प्रदोष व्रत कर शंकर भगवान को प्रसन्न करो। देवराज ने गुरुदेव की आज्ञा का पालन कर बृहस्पति प्रदोष व्रत किया। गुरु प्रदोष व्रत के प्रताप से इंद्र ने शीघ्र ही वृतासुर पर विजय प्राप्त कर ली और देवलोक में शांति छा गई। अतः प्रदोष व्रत हर शिव भगत को अवश्य करना चाहिए। बोलो शिव शंकर भोलेनाथ की जय।
जय शिव ओमकारा भज जय शिव ओमकारा, ब्रह्मा विष्णु सदा शिव अर्धांगी धारा। ओम जय शिव ओमकारा। एकानन चतुरानन पंचानन राजे, स्वामी पंचानन राजे। हंसासन गरुड़ासन, हंसासन गरुड़ासन, वृषवाहन साजे। जय शिव ओमकारा। दो भुज चार चतुर्भुज दश भुज ते सोहे, स्वामी दश भुज ते सोहे। तीनों रूप निरखते, तीनों रूप निरखते, त्रिभुवन जन मोहे। जय शिव ओमकारा। अक्षमाला वनमाला रुंडमाला धारी, भोले रुंडमाला धारी। त्रिपुरारी कंसारी, त्रिपुरारी कंसारी, करमाला धारी। जय शिव ओमकारा। श्वेतांबर पीतांबर बाघंबर।
ब्रह्मा विष्णु सदा शिव, ब्रह्मा विष्णु सदा शिव, अर्धांगी धारा। ओम हर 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 महादेव। बोलो शिव शंकर भोलेनाथ की जय। राधे राधे, जय श्री कृष्णा। बंधुओं, यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें और शेयर भी जरूर करें। धन्यवाद।